हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टायर का ट्यूब अगर पंचर हो जाए तो उसे आसान तरीके से घर पर ही आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, तभी आप समझ पाएंगे कि ट्यूब पंचर कैसे रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले हम टायर को निकाल लेंगे, रिम से उसके अलग कर लेंगे। तो अलग करने के लिए हमें दो टायर लीवर की आवश्यकता होती है। ये दोनों टायर लीवर हमें इस प्रकार से अंदर इंसर्ट करना है कि ट्यूब में ख़राब ना हो, डैमेज ना हो। उसके बाद ट्यूब को जहाँ पर पंचर है उसे हमें फाइल से या फिर जो हेक्सा ब्लेड आप देख रहे हैं उसको इस तरीके से घिसना है कि ट्यूब ज़्यादा डैमेज ना हो, बस जहाँ पर पंचर है वो वाला पोर्शन जो है वो रफ़ हो जाए, जिससे कि हम जो पंचर स्ट्रिप होती है उसको आसानी से वहाँ पर फिक्स कर सकें। तो इसे देख रहे हैं आप कि हमें एक, हम यहाँ पर एक हेक्सा ब्लेड से इसको घिस रहे हैं और हेक्सा ब्लेड का जो एंगल है वो हम उसको टिल्ट करके उसको घिस रहे हैं, नहीं तो ट्यूब डैमेज हो सकती है। अगर आपके पास फाइल है तो आप फाइल से भी उसे घिस सकते हैं। घिसते समय आपने ये ध्यान रखना है कि उसमें कट ना लगे, बस वो केवल खुरदुरा हो जाए। उसे इतना पोर्शन उसका कवर करना है, मतलब इतना घिसना है उसको कि जितनी बड़ी हमारे पास स्ट्रिप है, पंचर स्ट्रिप है, उसके साइज़ के अकॉर्डिंग उसको घिसना है। जब ये पूरी तरह से खुरदुरा हो जाए तो उस पर हमें बॉन्ड लगाना है। ये बॉन्ड लगाने के बाद हमें उसमें पंचर स्ट्रिप आप देख रहे हैं, ये पंचर स्ट्रिप को हमें फिक्स करना है। उसके बाद इसको थोड़ा सा हैमरिंग कर लेंगे हम, जिससे कि ये प्रॉपरली चारों तरफ से प्रॉपर ट्यूब के साथ फिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसमें एयर भरकर नोज़ल को लगा के एयर भरेंगे। एयर डालने के बाद हमने उसे चेक कर लेना है पानी में, और फिर वापस से ही जिस प्रकार से हमने ट्यूब को निकाला था, जैसे सबसे देख रहे हैं आप, सबसे पहले वाल बॉडी को हमने होल के अंदर इंसर्ट करना है और उसका नट लगा लेना है। उसके बाद ट्यूब को अंदर इस प्रकार से डालना है कि ट्यूब कहीं से फोल्ड ना हो, रिंकल ना पड़े उसमें। तो प्रॉपरली अंदर इंसर्ट करने के बाद जिस प्रकार से हमने टायर को निकाला था, अब टायर को हम टायर लीवर या फिर हाथों की सहायता से इसको दबा लेंगे, चारों तरफ से भर इसको बराबर लगा लेंगे।
अंदर टायर इंसर्ट करने के बाद उसमें हमने वाल को लगाकर उसमें फिर दोबारा से एयर भरनी है और एयर भरकर हम व्हील को यूज़ में ले सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर हवा भर गई है। तो आज के इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे कि जो टायर पंचर है, जो ट्यूब पंचर हो जाती है, उसे किस प्रकार से रिपेयर किया जाता है। Thank you everyone. अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें।